Welcome back to my channel friends, मेरा नाम है शिवम। आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप EC2 में Instance को इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, aws के कंसोल में ओपन करना है और यहाँ से आपको EC2 का यहाँ पे यहाँ से भी जा सकते हैं और ऊपर सर्विस से क्लिक करके भी जा सकते हैं। अगर आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट Instance वाले पेज पे आ जाएंगे। अगर आप सर्विस पे जाएंगे और यहाँ से भी आप EC2 अगर आप dashboard नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से भी EC2 पे क्लिक करके भी जा सकते हैं अपने Instance के ऊपर। Instance में जाने के बाद आपको इंस्टॉल करने के लिए Instance को ओपन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से इसको कट कर देता हूँ पहले और Instance को ओपन कर देता हूँ क्योंकि मेरा अभी कोई Instance इंस्टॉल नहीं है। तो अब यहाँ से नीचे पे क्लिक करके Launch Instance पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे काफ़ी सारे Instance मिलेंगे। अगर आपको कोई और इंस्टॉल करना है आप कर सकते हो। तो मुझे Ubuntu इंस्टॉल करना है तो मैं आपको Ubuntu को दिखाता हूँ कि Ubuntu कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं 18.04। सेम प्रोसेस है 20 का भी, और यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे। पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये फ्री टायर है और जैसे कि मैंने यहाँ से क्लिक किया Launch Instance, तो आप नीचे देख सकते हैं उसके फ्री टायर लिखा हुआ है, कहीं पे नहीं लिखा है तो उसके अंदर वो पेड है। अगर आप वो यूज़ करोगे तो उसको आपको चार्ज देना पड़ेगा। तो यहाँ पे फ्री टायर लिखा है तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ फ्री टायर पे और सेलेक्ट करके। सेलेक्ट करने के बाद हम जाएंगे यहाँ से इसकी डिटेल्स फिलअप है, तो मैंने यहाँ से क्लिक किया सेलेक्ट। तो अब चूज़ AMI use करना है हमें, चूज़ करना है पहले, तो हमें यही चूज़ किया जो हमने, इसी को हम यूज़ करने वाले हैं। फिर हम चूज़ करेंगे Instance टाइप, कॉन्फ़िगर Instance, फिर storage, फिर टैग्स, फिर कुछ security groups को ऐड करेंगे, then हमारा Instance कंप्लीट। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जैसे हमारा आ जाएगा, क्योंकि हमें कुछ और Instance में ऐड नहीं करना। अगर आपको कुछ फिल्टराइज करना है, आप अगर मल्टीपल Instance को इंस्टॉल कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है T2 micro, ये फ्री है जो आपके लिए एलिजिबल भी है। अगर आपको कुछ स्पेस ज़्यादा चाहिए तो आप कोई और यूज़ कर सकते हो, small, medium, large, extra large, यहाँ पे आपको सारे मिल जाएंगे। T four G large, T two T four G micro, तो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शंस मिलते हैं। तो आपको यहाँ से सिर्फ सेलेक्ट कर सकते हैं आप T2 micro, और यहाँ से हम ऊपर जाके सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद हम करेंगे कॉन्फ़िगर, तो मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ पहले। तो आपको यहाँ पे काफ़ी सारे storage के ऑप्शंस मिल जाते हैं, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, आपको बहुत सारे हैं। तो अब हम चलते हैं स्क्रॉल करके टॉप पर, और यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे T2 micro, और यहाँ से क्लिक करेंगे next instance, next configure instance details. तो हम चलते हैं सेकंड पार्ट पे जो हमने सेलेक्ट करा है। रिव्यू एंड Launch मत करना, वो डायरेक्ट Launch कर देता है, इसलिए हम रिव्यू एंड Launch नहीं करते, हमें कुछ और चीज़ें भी कॉन्फ़िगर करनी पड़ती है। अगर आप रिव्यू एंड Launch कर देंगे तो फिर बाद में जाके आपको चेंजेस करने पड़ेंगे हर जगह पे, तो इससे अच्छा आप नेक्स्ट करें। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे आपको V P S, V P C, network और ये सबको एज it is छोड़ दें। यहाँ पे आपको कोई चेंजेस नहीं करने हैं पहले। और उसके बाद आपको यहाँ से क्लिक करेंगे हम ऐड storage पे, और वहाँ से जाएंगे ऐड storage के अंदर।
और यहाँ पे हम storage को भी एज it is छोड़ देंगे, क्योंकि एज हमारे पास ये storage अगर आपको बढ़ानी है तो आप बढ़ा सकते हो, उसका चार्ज आपको लगेगा। बट यहाँ पे हमें इतनी storage आपको फ्री मिल रही है एट जी बी, तो हम यहाँ पे एट जी बी का एज it is छोड़ देंगे। और यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे ऐड टैग्स और डिलीट ऑन टर्मिनेशन को ये क्लिक कर देना सिलेक्ट। अगर आप instance को डिलीट करना चाहें इन फ्यूचर तो आप कर सकते हैं, वरना आप instance नहीं डिलीट नहीं कर पाएंगे। इससे अच्छा यहाँ पे आप सिलेक्ट कर दें पहले, जिससे कि आप इन फ्यूचर अगर उसको डिलीट करना चाहें तो कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ टैग्स को ऐड कर देंगे कि मेरा फर्स्ट instance है और इसको मैं यूज़ कर रहा हूँ फॉर पी एच पी वेबसाइट, तो मैं वो भी ऐड कर देता हूँ यहाँ पे first instance, my first instance for my P H P website. हम यहाँ से कर देते हैं नेक्स्ट एंड कॉन्फ़िगर, क्योंकि अब security group सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे ऐड करना, तो मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ क्रिएट न्यू security groups और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ SSH rules है ये, तो हम उसको सोर्स को हम कर देंगे कस्टम की जगह एनीवेयर। और यहाँ से हम कुछ रूल्स को ऐड करेंगे T C P, all T C P, और यहाँ से हम कर देंगे कस को भी एनीवेयर कस्टम में, और यहाँ से हम करेंगे एच टी टी पी, इसको भी हम एनीवेयर कर देंगे कस्टम की जगह। अब वन मोर रूल ऐड करेंगे एच टी टी पी एस। इसके बाद हम ऐड करेंगे एक और रूल और यू डी पी, इसको भी हम एनीवेयर कर देंगे। और यहाँ से मैं और क्या ऐड करने के बाद देते हैं आर डी पी कर देते हैं। आर डी पी में हम इसको कर देंगे एनीवेयर। आई थिंक मेरे हमारे सबसे सारे रूल्स हमने ऐड कर दिए यहाँ पे टाइप्स। और अब हम यहाँ से कर देते हैं रिव्यू एंड Launch, क्योंकि रिव्यू कर लेंगे एक बार हमारे सारी चीज़ें जो जो हमने ऐड करी है, और उसके बाद हम इसको Launch कर देंगे तो आपका instance Launch हो जाएगा। तो यहाँ से हम करते हैं रिव्यू एंड Launch. तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख सकते हैं जो जो हमने कॉन्फ़िगर करी थी वो सब है यहाँ पे। अब हम क्लिक कर देते हैं Launch पे, तो आपका instance Launch हो जाएगा। कुछ देर में आपको रिफ्लेक्ट करेगा। और हम इस की को डाउनलोड कर लेते हैं। अगर हम मुझे इस की को अगर क्रिएट कर लेते हैं पहले, और यहाँ पे हम की का नाम देते हैं, ये आपको हेल्प करेगा आपको कमांड लाइन में कनेक्ट करने के लिए। तो इसको की को डाउनलोड कर लें, हम इसको जनरेट करना भी सीखेंगे कैसे करते हैं। तो यहाँ से हमने किया डाउनलोड की पेयर और यहाँ से किया हमने Launch Instance.
तो हमारा instance जैसे कि आप देख सकते हैं Launch हो चुका है। अब हमें कुछ करना की ज़रूरत नहीं है। अब हम जाके अपने EC2 के अंदर चेक कर सकते हैं कि हमारा instance Launch हुआ है कि नहीं। वहाँ पे आपको आईपी भी जनरेट होगी होगी पब्लिक आईपी, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं अपनी वेबसाइट के लिए। और अगर आपको प्राइवेट आईपी जनरेट करनी है तो आप वो भी कर सकते हैं, नहीं तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इसमें भी कोई दिक्कत आ रही है तो आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं। तो अब हम यहाँ से नीचे स्क्रॉल करके व्यू instance करते हैं क्लिक, और instance को व्यू करते हैं। जैसे कि मेरा एक instance जो रनिंग में है अभी, ये जो मैंने इंस्टॉल किया है वो वाला है। और यहाँ पे हम इसको नाम भी दे सकते हैं अपना, एडिट पे क्लिक करके जो भी आपका instance का नाम देना चाहें। तो मैंने यहाँ पे instance दे के और सेव कर दिया, तो मेरा पहला instance क्रिएट हो चुका है। अगर मैं रिफ्रेश करूँगा तो आप देख सकते हैं रनिंग कर रहा है। अब इसके नीचे आप सेलेक्ट करेंगे तो इसकी आईपी वगैरह आपको डिटेल्स मिल जाएगी और आप उसको यहाँ से अपने डोमेन के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और फिर अपनी वेबसाइट को उस पर रन कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आपको जो अपने पीएम फाइल जनरेट करी है उसके लिए आपको पी पी ई एम और एक और फाइल जनरेट करनी पड़ेगी। आपको फाइलजिला डाउनलोड करके, पुट्टी जैन को डाउनलोड करके, और उसके बाद आप अपना कमांड लाइन में अपना फाइलजिला वगैरह सब इंस्टॉल करके उसके थ्रू अपनी फाइल्स को अपलोड कर सकते हैं EC2 के अंदर। तो यहाँ से हमारा instance रनिंग में आ चुका है एक instance और एक आईपी भी हो चुकी है। अगर आप सबको वीडियो पसंद आए तो please like and comment and don't forget to subscribe.